Hello friends, welcome to the CHITRA SCIENCE HUB. हमारा आज का टॉपिक है isoelectric point and Electrophoresis. जो हमारे अमीनो एसिड्स होते हैं इनकी जो होती है डाइपोलर नेचर होती है। डाइपोलर नेचर मीन्स से डाइपोलर नेचर से हम क्या समझते हैं, अमीनो एसिड की जो है दोनों तरह की नेचर है। क्यों है? क्योंकि इसके पास एक बेसिक ग्रुप भी है NH2 और एक एसिडिक ग्रुप भी है COH group. तो जो COH group होता है अमीनो एसिड्स का, वो एसिडिक होने की वजह से आयोनाइज हो जाता है वाटर में, क्या बना लेता है, CO negative. अब ये एक जो है प्रोटॉन लिबरेट कर देगा। अब चूँकि NH2 group के पास एक लोन पेयर होने की वजह से ये लुईस बेस की तरह काम करता है और इस प्रोटॉन को एक्सेप्ट कर लेता है। तो इस वजह से हमारा क्या है, अमीनो एसिड जो है हमारा क्या है, अमीनो फिजियोलॉजिकल पीएच पे अमीनो एसिड जो है ज्विटर आयन के फॉर्म में एग्जिस्ट करता है। ज्विटर आयन कह लें या डाइपोलर आयन कह लें। तो इस ये जो ज्विटर आयन होता है ये क्या होता है, इसमें हमारा जो है एमिनो ग्रुप और कार्बोक्सिल ग्रुप जो होते हैं दोनों कंप्लीटली आयोनाइज रह जाते हैं, हो जाते हैं। ये COH group जो है एक प्रोटॉन हमारा लिबरेट कर देगा जो NH2 group accept कर लेगा। इस वजह से सी ये हो जाएगा हमारा CO negative और ये हो जाएगा NH3 plus, और इसे हमने कहा ज्विटर आयन। ज्विटर आयन वो जिसमें एमिनो ग्रुप और कार्बोक्सिल ग्रुप दोनों के दोनों ही आयोनाइज्ड हैं। अब ये जो हमारा अमीनो एसिड है जो ज्विटर आयन की फॉर्म में है, ये हमारा एसिड और बेस दोनों तरह से एक्ट करता है, और वो सब्सटेंसेस जिनके पास इस तरह की प्रॉपर्टी होती है उन्हें हम कहते हैं एम्फोटेरिक। एम्फोटेरिक मीन्स दोनों तरह की प्रॉपर्टी है। अब ये जो हमारा ज्विटर आयन है, ये यदि हमारा जो, अ, पीएच मीडियम का पीएच यदि लो हो, मीन्स एसिडिक पीएच, तो एसिडिक पीएच में क्या होगा, वो वहाँ से प्रोटॉन ले लेगा। अब यदि प्रोटॉन ले लेगा तो वो यहाँ सीओ, सीओ नेगेटिव के साथ जुड़ जाएगा, COH। अब हमारा अमीनो एसिड कैसा हो जाएगा, पॉजिटिवली चार्ज्ड। अब दूसरी तरफ यदि हमारा, अ, जो मीडियम एल्कलिन हो तो एल्कलिन मीडियम से क्या है वो OH ले लेगा, तो ये हमारा अमीनो एसिड क्या हो जाएगा यहाँ पे नेगेटिवली चार्ज्ड। तो, अ, कहने का मतलब ये है कि लो पीएच में तो हमारा अमीनो एसिड पॉजिटिवली चार्ज्ड होता है और हाई पीएच में हमारा अमीनो एसिड जो होता है वो नेगेटिवली चार्ज्ड होता है। अब isoelectric point, isoelectric point वो पॉइंट है जहाँ पे एमिनो एसिड के पास isoelectric point मीन्स वो पीएच है जहाँ पे एमिनो एसिड के ऊपर कोई चार्ज नहीं होता। फॉर एग्जाम्पल जो पीआई यदि हम देखें एक ऐसे अमीनो एसिड का जिसके पास कोई आयनाइजेबल साइड चेन नहीं है, जैसे हमने यहाँ पे ये H ले लिया, जो है हमने यहाँ CH3 ले लिया, एलेनिन का हमने एग्जाम्पल लिया, तो इसके पास ये जो, जो C H two C H three group है, चूंकि आयनाइजेबल ग्रुप नहीं है, आर ग्रुप की जगह हमने यहाँ सी एच थ्री लगा दिया, एलेनिन बन गया। तो सी एच थ्री ग्रुप चूंकि हमारा आयनाइजेबल ग्रुप नहीं है, तो इनका जो पी आई होगा वो दो पी के ए वैल्यू के का जो है मीन होगा। कैसे, जैसे ये हमारा एक पी के वैल्यू होगी सी ओ एच ग्रुप के लिए, एक पी के वैल्यू होगी इस जो है हमारे इस एन एच थ्री वाले। अब इसकी पी के वैल्यू है 9.69, इसकी है 2.34। तो इसका जो पी आई होगा वो इन दोनों का हमारा जो क्या है, जो है इन दोनों का हमारा इनके बीच में कहीं होगा, तो मीन्स इनका हमने एवरेज निकाल लिया, तो इसका जो पी आई होगा इन दोनों के कहीं बीच में मिड में होगा। अब यदि एमिनो एसिड के पास ये जो आर ग्रुप है वो आयनाइजेबल हो जाए, जैसे कि हम लाइसिन का एग्जाम्पल लें, तो लाइसिन उसमें हमारा हम पीआई कैसे निकालते हैं, पीआई तब हमारा होता है average of the PK values of the similarly ionizing group, वो ग्रुप जिनका जिनके पास हमारा एक जैसा चार्ज है। जैसे कि हम इन दोनों में देखें, यहाँ एक जैसा चार्ज यहाँ इस एन एच थ्री के पास है, यहाँ ऐसा सेम चार्ज इसके पास है एन एच थ्री के, तो सेम जो सिमिलरली आयोनाइजिंग ग्रुप का हमारा एवरेज होता है पीआई। यहाँ हमारे सिमिलरली आयोनाइजिंग ग्रुप एक ये है, एक ये है, तो एक की वैल्यू 10.79 है, एक की वैल्यू 8.95 है, तो हमने इन दोनों का एवरेज ले लिया। तो इस, इस, इस तरह के मॉलिक्यूल्स के अंदर जिनके अंदर जो आर ग्रुप होता है वो आयनाइजेबल होता है, उनका पीआई क्या है हमारा जो है एवरेज है, किसके किसके एवरेज, किसका एवरेज है, सिमिलरली आयोनाइजिंग ग्रुप का एवरेज है। नेक्स्ट है Electrophoresis. Electrophoresis क्या है हमारा, इस मेथड में हम क्या करते हैं, एमिनो एसिड्स को सेपरेट करते हैं किसके बेसिस पे, उनकी पीआई वैल्यू के बेसिस पे। तो हम क्या करते हैं, जैसे हमें अमीनो एसिड का कोई मिक्सचर हमें सेपरेट करना है, तो हम क्या करते हैं, यदि पेपर क्रोमेटोग्राफी की हेल्प से हम कर रहे हैं तो हम एक वॉटमैन फिल्टर पेपर ले लेंगे, उसमें जो है नीचे से एक सेंटीमीटर का डिस्टेंस छोड़ के एक लाइन ड्रॉ करेंगे, उसके सेंटर में हम जो अमीनो एसिड का हमारा मिक्सचर है उसका डॉट लगा लेंगे। यदि हम ये ना करके जेल पे हम उसे कर रहे हैं तो तब भी हम क्या करेंगे, अमीनो एसिड के मिक्सचर का एक ड्रॉप जो है हम उस पर जो है अप्लाई करेंगे मिडल में। तो अब हम क्या करेंगे, when this paper और gel is placed in a buffered solution between two electrodes, जब हम इस पेपर को या जेल को एक बफर के सॉल्यूशन में रखेंगे और हम क्या करेंगे साथ के साथ उसे हम क्या है दो इलेक्ट्रोड से जोड़ देंगे। तो दो इलेक्ट्रोड से जोड़ने के बाद क्या होगा, जब जैसे हम उसे इलेक्ट्रिक फील्ड अप्लाई करेंगे, मीन्स जैसे हम सप्लाई ऑन करेंगे तो क्या होगा, An amino acid having pI greater than the pH of the medium, अब समझ लो हमारा जो है पीएच का मीडियम हमने फाइव लिया हुआ है, तो वो एमिनो एसिड, अब जो हमने मिक्सचर लिया हुआ है उसमें एमिनो एसिड कोई ऐसा भी होगा जिसका पीआई हमारा पाँच से ज़्यादा होगा, कोई एमिनो एसिड ऐसा भी होगा जिसकी हमने पीआई जो है पाँच से कम होगा, क्योंकि जो हमने मीडियम लिया हुआ है उसका पीएच समझ लो हमारा फाइव है, तो वो एमिनो एसिड जिनका पीआई उस पाँच से ज़्यादा होगा तो वो हमारे क्योंकि चूँकि पॉजिटिवली चार्ज हो जाएंगे तो हमारे कैथोड की तरफ को मूव करेंगे, चूंकि कैथोड हमारा जो है नेगेटिव टर्मिनल है। अब वो एमिनो एसिड जिनका पीआई जो है हमारे बफर के पीएच से कम है तो वो हमारे एनोड की तरफ को मूव करेंगे। जैसे कि हमने एग्जाम्पल लिया हुआ है, जो एमिनो एसिड का मिक्सचर है वो हमारा वो तीन एमिनो एसिड का है, एक लाइसिन है, एक एलेनिन है, एक एस्पार्टेट है। तो अब इसका पीआई है 9.87, इसका पीआई है 6.02, इसका पीआई है 2.98। अब जो हमने बफर का पीएच लिया है वो हमने लिया है पाँच। अब लाइसिन और एलेनिन का जो हमारा पीएच है वो किससे, इससे हमारा ज़्यादा है, तो वो मूव करेंगे हमारे जो है कैथोड की तरफ, नेगेटिव टर्मिनल की तरफ। क्यों? क्योंकि वो हमारा पीआई उनका ज़्यादा क्यों है, क्योंकि उनके पास हमारा क्या है, ये पॉजिटिव चार्ज है, तो ये हमारा क्या है, नेगेटिव टर्मिनल की तरफ को मूव करेंगे। अब दूसरी तरफ हम ये जो हम एस्पार्टेट को लें तो इसका पीआई क्या है हमारा 2.98, तो ये हमारा इसका पीआई किससे है, जो हमारा बफर का पीएच है उससे इसका पीआई कम है, तो ये हमारा मूव करेगा पॉजिटिव टर्मिनल की तरफ। क्यों? क्योंकि ये हमारा नेगेटिवली चार्ज है। और ये लाइसिन और एलेनिन जो जो है ये हमारे हमने लिया है, ये जो है ये तो हमारा न्यूट्रल हो गया क्योंकि इसके पास हमारा कोई चार्ज नहीं है। एलेनिन के पास सी एच ये ज्यूटरायन के फॉर्म में है यहाँ पे एन एच थ्री ये प्लस सी ओ नेगेटिव, तो इसके पास तो कोई चार्ज नहीं है, इस वजह से ये हमारा रह गया सेंटर में। अब ये जो लाइसिन है ये हमारा पॉजिटिव चार्ज हो गया, क्योंकि दो सिमिलरली आयोनाइजिंग ग्रुप हैं इसके पास, तो पॉजिटिवली चार्ज हो गया ये हमारा। और पीआई हमने क्या लिया, सिमिलरली आयोनाइजिंग ग्रुप का जो है एवरेज, तो ये चूंकि हमारा पॉजिटिवली चार्ज है तो नेगेटिव टर्मिनल की तरफ मूव करेगा। अब एलेनिन पे कोई चार्ज नहीं है, ये सेंटर में रह जाएगा। अब एस्पार्टेट के पास चूंकि नेगेटिव चार्ज है तो ये पॉजिटिव टर्मिनल की तरफ को मूव करेगा। अब in case of molecules having the same charge, उस केस में हम क्या करें जहां हमारा मॉलिक्यूल्स के पास चार्ज सेम है, तो उस केस में हमारा सेपरेशन कैसे होगा। The larger one will migrate more slowly, जो बड़ा मॉलिक्यूल है वो स्लोली मूव करेगा एज कंपेयर टू स्मॉलर। जो स्मॉलर मॉलिक्यूल है वो इजीली मूव कर जाएगा। दूसरी तरफ जो हमारा बड़ा मॉलिक्यूल होगा वो हमारा धीरे माइग्रेट करेगा Electrophoresis में, तो हम उसे उसके मूवमेंट के बेसिस पे हम उसे सेपरेट कर लेंगे। अब हमारे चूंकि अमीनो एसिड्स जो हैं हमारे कलरलेस होते हैं, तो हम कैसे हम उसे आइडेंटिफाई करें कि कौन सा अमीनो एसिड है, वो अपने जो है ट्रेवल तो वो कर गए अपने अपने पीआई के बेसिस पे, कोई पॉजिटिव टर्मिनल की तरफ, कोई नेगेटिव टर्मिनल की तरफ, कोई बीच में ही है, लेकिन अब कितना मूव किए ये हमें पता नहीं चलेगा चूँकि अमीनो एसिड हमारे कलरलेस हैं। तो हम क्या करेंगे, उसके ऊपर निनहाइड्रिन का स्प्रे कर देते हैं। तो निन निनहाइड्रिन का स्प्रे करने से क्या हो जाएगा, जो हमारा ये जो है जो डॉट्स थे हमें मिले थे वो सब कलर दिखने लगेंगे, हमें पर्पल कलर के स्पॉट दिखने लगेंगे। तो अब जहाँ से जित, जिस जगह से उसने मूव किया हुआ था, मूव करना शुरू किया और जहाँ तक वो डॉट मूव करता है वहाँ के बीच की हम वो कितना डिस्टेंस उसने ट्रेवल किया वो मेज़र कर लेते हैं, उस बेसिस पे हम आर एफ वैल्यू निकाल लेते हैं। तो इस तरह से हम जो है अमीनो एसिड्स को हम इसमें अमीनो एसिड का जो मिक्सचर है उससे हम अमीनो एसिड्स को अलग-अलग सेपरेट कर लेते हैं। उस आर एफ वैल्यू के बेसिस पे हम R F value retention factor, retention factor के बेसिस पे हम उन्हें आइडेंटिफाई कर लेते हैं कि इसकी स्टैंडर्ड से हम उन्हें कंपेयर कर लेते हैं कि हमारी इसकी आर एफ वैल्यू यहाँ है तो हमारा ये वाला अमीनो एसिड है। और आर एफ वैल्यू हम निकालेंगे कैसे, जितना उस स्पोर्ट ने डिस्टेंस ट्रेवल किया अपॉन जितना सोलवेंट ने हमारा डिस्टेंस ट्रेवल किया। तो इस तरह से हम कलर के बेसिस पे हम आइडेंटिफाई कर लेंगे कि कौन सा अमीनो एसिड जो है हमारा, इनमें से कौन सा एलेनिन का स्पोर्ट है, कौन सा हमारा एस्पार्टेट का है, कौन सा लाइसिन का है। तो ये था हमारा आज का टॉपिक। Thank you.